अगर आप बाज़ार की मिठाइयाँ नहीं खाना चाहते क्योंकि बहुत ज़्यादा मिलावट वाली मिलती हैं, तो आप बिना mawa के घर पे सिर्फ 10 मिनट में ये kala jamun बना सकते हैं, जो कि बाज़ार में बहुत ज़्यादा महंगी मिलती है। वही स्वाद, वही टेक्सचर आपको मिलने वाला है। बनाना तो इतना आसान है कि बच्चे भी बना लें। तो आइए देखते हैं इस मज़ेदार रेसिपी को हम 10 मिनट में कैसे बना सकते हैं। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे आपको लेना है नॉन स्टिक पैन, उसमें डालना है एक चम्मच घी और आधा कप Milk Powder और आधा कप दूध, यानी कि तीन चीज़ें आपको इसमें डालनी है। जो भी ingredients है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी सारे ingredients, ताकि आपको आसानी हो जाए इसे बनाने में। तो यहाँ पे तीन चीज़ों को मैंने मिलाया है, घी, Milk Powder और साथ ही यहाँ पे थोड़ा सा दूध। तीनों को मिलाने के बाद इसे मैंने गैस पे रख दिया है। गैस को ऑन कर देंगे, लो मीडियम फ्लेम पे इसे पकाएंगे। पाँच मिनट में आप देखेंगे कि ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि Milk Powder है इसके अंदर, जिसकी वजह से ये गाढ़ा हो जाता है बहुत जल्दी। तेज़ आंच नहीं करनी है, नहीं तो जल सकता है। इस तरह से धीमी धीमी आंच पे इसे पकाते जाएं। जब लगे थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, एक चम्मच इसमें चीनी डाल देनी है। चीनी से क्या होगा कि आपका जो gulabjamun है वो अंदर से टाइट नहीं होगा। बहुत बार आपने देखा होगा मार्केट से भी हम gulabjamun लाते हैं तो अंदर गांठ निकलती है, तो वो चीज़ नहीं होगी। यहाँ पे चीनी मिलाने के बाद मैंने इसे और गाढ़ा कर लिया है और कुछ इस तरह से गाढ़ा करके ये हमारा खोया तैयार हो गया है। गैस बंद करेंगे और इस तरह से इसे थोड़ा सा मल लेंगे, चिकना कर लेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा जो खोया होता है वो दानेदार होता है। इसके अंदर वन फोर्थ कप मैं मैदा मिला रही हूँ। वन फोर्थ कप मैदा आपको मिलाना है इसके अंदर, और इसके अंदर one fourth teaspoon baking powder मिलाना है। बेकिंग सोडा नहीं मिलाना, baking powder मिलाना है। और इस तरह से इसे मिक्स करना है, क्योंकि अभी थोड़ा सा गर्म है। जैसे हल्का सा ठंडा हो जाए आप इसे आटे की तरह गूंद लीजिए। एकदम चिकना डो हमें तैयार करना है। चिकना डो तैयार करने के बाद मैंने क्या किया, थोड़ा सा डो अलग रख लिया है, जिसके अंदर मैं काजू और बादाम बारीक कटे हुए मिला रही हूँ और साथ ही थोड़ा सा orange red food color मैं इसमें मिला रही हूँ। आप चाहे तो ग्रीन कलर भी मिला सकते हैं, क्योंकि ये हमारी stuffing तैयार हो रही है। इसी को हम kala jamun के अंदर भरने वाले हैं। अगर चिपचिपा लगे तो हल्का सा घी लगा सकते हैं हाथ में, जिससे ये चिपक। तो यहाँ पे हमारी stuffing भी तैयार हो गई है। अब इस stuffing से हमें गोलियाँ बनानी है। तो जितना मिक्सचर मैंने बनाया है उसके हिसाब से इसमें सात गोलियाँ आराम से बन जाएंगी। जिस साइज़ की मैं बना रही हूँ ऐसे ही आपको छोटी-छोटी गोलियाँ इससे तैयार कर लेनी है।
यहाँ पे मैंने गोलियाँ तैयार कर ली हैं, हाथ को धो लीजिएगा। इसके बाद जो बचा हुआ डो है इस तरह से इसके सात पेड़े हमें तोड़ने हैं, क्योंकि सात गोलियाँ हैं हमारे पास, तो सात पेड़े हम इसके तोड़ लेंगे बराबर साइज़ के। फिर इस तरह से उसे गोल करके फ्लैट करेंगे और इस गोली को अंदर भर देंगे और इस तरह से गोल कर लेंगे gulabjamun. अब बहुत लोग नहीं जानते होंगे कि gulabjamun और kala jamun में क्या फ़र्क होता है। दोनों सेम ही होते हैं। जो gulabjamun होता है वो ब्राउन कलर का होता है, kala jamun जो होता है वो काले रंग का होता है, उसे थोड़ा ज़्यादा देर तक पकाया जाता है। तो ज़रूरी नहीं है आपको kala jamun बनाना है, आप इससे gulabjamun भी बना सकते हैं। सेम उसी तरीके से मैंने दूसरा पेड़ा लिया, इस तरह से फ्लैट किया, उसके अंदर गोली को भरा और इस तरह से गोल कर लेंगे। बिल्कुल gulabjamun की शेप आपको देनी है। बस इसमें कोई भी क्रैक नहीं होना चाहिए, एकदम चिकना होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। क्रैक होगा तो ना फिर gulabjamun फट जाते हैं। तो इस तरह से सारे gulabjamun आपको तैयार कर लेने हैं। देखिए एकदम चिकना मैंने कर लिया है, एकदम गोल कर लिया। बस इस तरह से सारे gulabjamun मैंने तैयार कर लिए हैं। अब इसे रखते हैं साइड में, ढक दीजिएगा ताकि ऊपर से सूखे ना। और यहाँ पे मैं chashni तैयार कर रही हूँ। तो कढ़ाई में मैंने यहाँ पे दो कप चीनी इस्तेमाल की है। एक कप जो चीनी है वो 200 ग्राम के करीब है, तो यहाँ पे मैंने 400 ग्राम चीनी का इस्तेमाल किया है। और दो कप चीनी के लिए मैं यहाँ पे दो कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास कप नहीं है तो किसी भी कटोरी से मेजरमेंट ले सकते हैं, जितनी चीनी उतना पानी। तो दो कप के लिए मैंने दो कप पानी लिया है। तो इस तरह से मिक्स करेंगे इसे, गैस को ऑन कर देंगे। यहाँ पे आप देख रहे हैं जो चीनी है ना, उसकी वजह से chashni थोड़ी गंदी सी नज़र आ रही है। तो पहले इसे हम साफ़ कर साफ़ करने के लिए इसमें हम थोड़ा सा दूध डालेंगे। तीन से चार चम्मच इसे इसमें हम दूध डाल सकते हैं। ज़्यादा गंदगी लग रही है तो थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिएगा, कम गंदगी है तो थोड़ा सा कम डाल सकते हैं। तो मेरे को थोड़ी ज़्यादा ही लग रही थी तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप के करीब दूध इसमें ऐड कर दिया। जैसे जैसे उबाल आएगा आप देखेंगे इसमें साइड में इस तरह से झाग आ जाते हैं। झाग से क्या होगा, झाग के अंदर सारी गंदगी आ जाती है। तो हम क्या करेंगे, इस तरह से पलटे से सारा झाग निकाल देंगे और जो हमारी chashni है वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगी। तो दो मिनट के लिए हम इसे और पकाएंगे और दो मिनट के अंदर ही आप देखेंगे जो हमारी chashni है वो रेडी हो जाएगी। थोड़ा सा इलायची पाउडर इसके अंदर डाल देंगे जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और नहीं है इलायची पाउडर तो आप जो हरी इलायची होती है उसे तीन चार कूट कर इसके अंदर डाल दीजिए। Chashni को जब चेक करेंगे तो ये आपको चिपचिपी नज़र आएगी, जैसे शहद हाथ में चिपकता है। बस इस स्टेज पे आपको गैस को बंद कर देना है, chashni को साइड में रख देना है। तो जी हमारी chashni भी तैयार हो गई है। अब मैंने यहाँ पे तेल गरम किया है। तेल बिल्कुल कम गरम होना चाहिए। एक छोटी सी गोली मैंने अलग से बनाई थी टेस्ट करने के लिए, ये आपको ज़रूर करना है ताकि हम तेल का टेम्परेचर चेक कर सकें और कि हमारी गोलियाँ फट तो नहीं रही हैं फ्राई करते टाइम।
तो जैसे ही आप इसमें डालेंगे तो हल्का सा ये नीचे से चिपक जाएगा। क्यों? क्योंकि ये स्टील का पैन है। अगर आपने नॉन स्टिक लिया है तो ये नहीं चिपकेगी। बिल्कुल धीमी आंच पे, लो फ्लेम पे हमेशा gulabjamun को फ्राई किया जाता है। तेज़ आंच रहेगी तो ये ऊपर से जल जाएगा और अंदर से बिल्कुल कच्चा रह जाएगा। एकदम लो फ्लेम पे इस तरह से आपको पकाते जाना है। अब जैसे मैंने देखा कि मेरी गोली बिल्कुल भी नहीं फट रही है और बहुत अच्छे से फ्राई हो रही है, तो अब मैंने बाकी के gulabjamun इसमें डाल दिए और कढ़ाई को हिला दिया। बिल्कुल भी gulabjamun को इस स्टेज पे आपको नहीं छेड़ना है, बस कढ़ाई को हल्के हल्के हाथ से इस तरह से हिलाना है, जैसे मैं यहाँ पे हिला रही हूँ। और यहाँ पे मैंने सारे gulabjamun डाल दिए हैं। अगर आप कम एज के हैं, आपको एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप किसी बड़े की मदद ले सकते हैं। अगर आपको एक्सपीरियंस है तो आपको दोनों हाथ से कपड़े से इस तरह से पकड़ना है, कढ़ाई को हल्के हल्के से हिलाना है। तो बिल्कुल भी जलना नहीं है, बहुत ध्यान से सावधानी से काम करना है। जब आपको लगे कि gulabjamun का कलर चेंज होना शुरू हो गया तो आप इसमें स्पैचुला से इसे पलट सकते हैं। और बहुत ज़्यादा gulabjamun को छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, तेल को हिलाइए, gulabjamun साथ में हिलता जाएगा अपने आप ही। और ऐसे हिलाने से क्या होता है ना, ये gulabjamun का कलर हर तरफ से बराबर आता है। अब देखिए gulabjamun तो हमारे तैयार हो गए, पर हमें तो तैयार करने हैं kala jamun. तो मैं इसे धीमी धीमी आंच पे और थोड़ा सा पकाऊंगी और इसका कलर थोड़ा सा डार्क करूंगी। अगर आपको सिर्फ gulabjamun बनाने हैं तो आप इसे पहले ही निकाल लीजिएगा। kala jamun बनाना है तो इसे थोड़ा सा डार्क कलर आने तक आपको पकाना है। तो यहाँ पे इसका कलर जो है काफ़ी अच्छा आ गया है, डार्क कलर आ गया है। बस इस स्टेज पे हमें इसे निकाल लेना है। अगर आप इसको ज़्यादा पकाएंगे ना तो ये जल जाएंगे, जला हुआ टेस्ट आपको आने लगे। देखिए कितने बढ़िया हमारे kala jamun तैयार हो रहे हैं, कितना बढ़िया कलर आया है, कहीं से फटे नहीं हैं, बहुत ही जूसी रसीले बनने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे निकाल लिया है, गैस को बंद कर देंगे। और अब जो chashni है वो ठंडी हो चुकी है, उसे फिर से एक बार तेज़ गरम करेंगे। हमेशा gulabjamun को तेज़ गरम chashni में डालिए, जिससे कि जो chashni है वो gulabjamun के अंदर तक चली जाती है। तो मैंने chashni को अच्छे से तेज़ गरम कर लिया है, उसके अंदर ये gulabjamun अपने जो kala jamun है वो डाल दिए हैं। दो से तीन घंटे के लिए इसे रेस्ट पे छोड़ दीजिएगा, बीच बीच में एक बार दो पलट दी। और ये देखिए हमारा kala jamun तैयार है। कट करके भी दिखा देती हूँ अंदर से कितना सॉफ्ट और जूसी बना है, ये देखिए।